दोस्तों नमस्कार, आज की इस वीडियो में आप जानने वाले हैं IDFC First Bank का अगर आपका खाता है तो IDFC First Bank का डिजिटल रुपया ऐप्स कैसे इस्तेमाल किया जाता है, इस वीडियो में आप पूरा कंप्लीट प्रोसेस जानने वाले हैं। IDFC First Bank का डिजिटल रुपया का एप्लीकेशन आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा, वहां से क्लिक करके आप इंस्टॉल कर सकते हैं डायरेक्ट प्ले स्टोर से। तो चलिए हम यहाँ पे इंस्टॉल कर लेते हैं, इसके बाद रजिस्ट्रेशन का प्रोसेस देखेंगे। IDFC First Bank का जैसे ही आप एप्लीकेशन ओपन कर लेंगे तो आपके सामने में देख सकते हैं India central bank digital currency powered by IDFC First Bank. तो यहाँ पे इस तरह से होम पेज खुलेगा IDFC First Bank का। इसके बाद आप इंटर वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। जैसे ही IDFC First Bank का डिजिटल रुपया एप्लीकेशन ओपन हो जाता है तो यहाँ पे इंटर वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, अलाउ का परमिशन दे देंगे। उसके बाद यहाँ पे टर्म एंड कंडीशन का पेज आएगा, एक्सेप्ट कर देंगे। इसके बाद यहाँ पे नेक्स्ट कर देंगे। इसके बाद स्टार्ट रजिस्ट्रेशन पे आप क्लिक कर देंगे। जो आपके फ़ोन में सिम लगा होगा उस पर आप क्लिक करेंगे, जिसमें आपका IDFC First Bank का बैंक के साथ मोबाइल नंबर जुड़ा हो। तो चलिए उस पर हम क्लिक कर देते हैं। इसके बाद यहाँ पे सिम वेरिफिकेशन आपका किया जाएगा। अगर सिम वेरिफिकेशन सक्सेसफुल हो जाता है, अगर आपके सामने में यह प्रॉब्लम आ रहा है इनवाइट ओनली प्रोग्राम, तो यहाँ पे आप क्या करेंगे, कुछ दिन आप वेट कर सकते हैं क्योंकि ये फर्स्ट Pilot project है। तो आगे का अगर प्रक्रिया आप देखना चाहते हैं रजिस्ट्रेशन का IDFC First Bank का डिजिटल रुपी एप्लीकेशन का, तो यहाँ पे ओके वाले बटन पे हम क्लिक कर देते हैं। इसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं your SIM card has been successfully verified यहाँ पे हो चुका है। इसके बाद आप कंटिन्यू वाले बटन पे क्लिक करेंगे। इसके बाद यहाँ पे फिंगरप्रिंट भी लगा सकते हैं, पिन लॉक भी लगा सकते हैं सेट ऐप्स पिन पे क्लिक करके। इसके बाद यहाँ पे आप अपना नाम इंटर करेंगे। नाम इंटर करने के बाद कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। फिर से आप कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। इसके बाद यहाँ पे continue set your wallet pin, तो यहाँ पे आपको सिक्स डिजिट का एक वॉलेट पिन सेलेक्ट करना पड़ेगा। वॉलेट का पिन आपका सक्सेस हो जाएगा। तो यहाँ पे link IDFC First Bank, तो यहाँ पे आप क्लिक कर देंगे। इसके बाद कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। उसके बाद यहाँ पे बैंक अकाउंट सेलेक्ट करेंगे, सेलेक्ट this bank पे आप क्लिक करके ऐसा करने के बाद आपका यहाँ पे बैंक अकाउंट जो है पूरी तरीके से डिजिटल रूपी एप्लीकेशन में लिंक हो जाएगा IDFC First Bank. इसके बाद यहाँ पे होम पेज खुलेगा। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं करंट बैलेंस भी चेक कर सकते हैं और यहाँ पे किसी को डिजिटल रुपया सेंड करना चाहते हैं सेंड पे क्लिक कर सकते हैं, कलेक्ट भी कर सकते हैं और यहाँ पे e rupee लोड भी कर सकते हैं और रिडीम भी कर सकते हैं। डिजिटल रुपी को सेंड करने के लिए सेंड वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, कलेक्ट करने के लिए कलेक्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। अगर आपको अपने वॉलेट में लोड करना है e rupee तो लोड वाले ऑप्शन पे आप क्लिक करेंगे और यहाँ से आप डिजिटल रुपया को रिडीम भी कर सकते हैं। और ऊपर में करंट बैलेंस दिया गया है, आप करंट बैलेंस भी देख सकते हैं डिजिटल रुपया का। और व्यू वॉलेट पे क्लिक करके आपके पास कितने का नोट बचे हुए हैं वो भी आप देख सकते हैं। अब अपने वॉलेट में लोड करने के लिए डिजिटल रुपया लोड वाले ऑप्शन पे आप क्लिक कर देंगे तो यहाँ पे दो रुपये के नोट भी आप लोड कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे सौ रुपये के नोट भी लोड कर सकते हैं, दो सौ रुपये के नोट भी लोड कर सकते हैं, पाँच सौ के भी आप यहाँ पे नोट लोड कर सकते हैं। लोड डिजिटल रुपया पे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपका लोड हो जाएगा। तो यहाँ पे एक दस रुपया का नोट हम यहाँ पे लोड कर लेते हैं और एक रुपया का सिक्का यहाँ पे लोड कर लेते हैं। तो लोड डिजिटल रुपये पे हम क्लिक कर देते हैं और क्लिक करने के बाद जो IDFC First Bank का आपने अकाउंट सेलेक्ट किया है, क्योंकि उसी बैंक से आप जो है बाय करेंगे, तो यहाँ पे देख सकते हैं टोटल ग्यारह रुपये का जो है डिजिटल रुपया आपके CBDC wallet में जो है आ चुका है। तो इस तरह से यहाँ पे देख सकते हैं डिजिटल रुपया लोड सक्सेसफुल। और यहाँ पे आप डिजिटल रुपया को सेंड भी कर सकते हैं फ़ोन नंबर के द्वारा, क्यूआर कोड के द्वारा। क्यूआर कोड के माध्यम से आप जितने का क्यूआर कोड बनाना चाहते हैं उतना का भी आप क्यूआर कोड बना सकते हैं। अगर आप एक सौ रुपया का क्यूआर कोड बनाइएगा तो यहाँ पे कोई भी क्यूआर कोड को स्कैन करेगा डिजिटल रुपया लेने के लिए तो वो एक सौ रुपया ही आपको पे कर पाएगा। ऐसे IDFC First Bank का डिजिटल रुपया को इस्तेमाल कर सकते हैं।